Hello everyone, welcome to Smartious Commerce Academy. I hope you all are well. I am Gargi Gupta, a financial planner. आज की क्लास में हम पढ़ेंगे होम टैब और Insert Tab के बारे में थोड़ा सा और डिटेल में। होम टैब में अब मैंने आप यहाँ पे कीबोर्ड टाइप किया, इस सेल में मैंने यहाँ पे माउस किया, ठीक है, और मैंने लिया प्रिंटर, ठीक है, नॉर्मल टाइप करना है, हमारा हो गया। मैंने सिंगल कीबोर्ड पे क्लिक किया माउस से और मैंने बी पे क्लिक किया तो मेरा केवल बोर्ड कीबोर्ड जो है बोल्ड हुआ। आई करा, इटैलिक स्लाइड में हो गया। यहाँ पे मैंने एरो लिया, अंडरलाइन पे किया तो सिंगल अंडरलाइन आ गई कीबोर्ड पे, आई है, सिंगल अंडरलाइन हो गया। मैंने यहाँ पे माउस से क्लिक किया, डबल अंडरलाइन की तो कीबोर्ड के नीचे डबल अंडरलाइन आ गई, ठीक है। अब हम कंप्लीटली है, जैसे कि हमें माउस और प्रिंटर दोनों को एक साथ करना है तो कैसे करेंगे, शिफ्ट बटन प्रेस करके रखेंगे हम कीबोर्ड पे, पेज डाउन वाला button arrow, page down arrow button है उसे दबाएँगे, शिफ्ट को नहीं छोड़ेंगे जब हम पेज डाउन बटन दबा रहे होंगे। फिर उसके बाद दोनों बटन हम रिलीज़ कर देंगे और फिर हम बोल्ड बी पे जाएँगे, आई पे जाके साइड में करेंगे, हम अंडरलाइन करेंगे, डबल अंडरलाइन करनी है डबल अंडरलाइन करेंगे, दोनों एक साथ होते रहेंगे। अब तीनों हो गए हैं, ठीक है। I hope आपको यहाँ तक का क्लियर हो गया होगा इसमें। अब ये देखिए, मैंने कीबोर्ड सेलेक्ट, मैंने shift page down button arrow का करा है, तीनों सेलेक्ट किए हैं। मैं यहाँ पे गई फॉन्ट कलर पे, थीम कलर्स या फॉन्ट कलर आप कह सकते हैं। मैंने कहा था आपको पूरा सेल ये कलर कर देता है, आपने प्रीवियस क्लास अगर देखी हो तो। मैंने इसमें ब्लू कलर सेलेक्ट किया, आप में शो रहा है तीनों सेल्स हमारे सेम कलर के हो गए। अब मैं इसमें कर रही हूँ, मेरे जो मैंने लेटर्स लिखे हैं कीबोर्ड माउस प्रिंटर, इन्हें भी मैं चेंज करना चाह रही हूँ कलर, तो मैं जौन सा भी कलर करना चाहती हूँ, मैंने ग्रीन लिया तो आप देखेंगे तीनों का कलर्स चेंज हो गया, ठीक है। मैं इनका साइज़ चेंज करना चाहती हूँ तो मैं साइज 11 पे जाऊँगी, साइज़ चेंज करना चाहती हूँ। ये देखिए जितना मैं बड़ा लिखती जा रही हूँ इतने बड़े होते जा रहे हैं। मैंने 20 करा, क्लियर हुआ आपको? एक्चुअली क्या है, एच हमारा, हमने जो सेल सेलेक्ट किया था, मैंने आपको बताया था जो से सेल में हम करेंगे उसी सेल में कलर्ड होएगा, तो एच सेल में कलर्ड है, आई सेल में कलर्ड नहीं है, ठीक है। तो अब मैं इसे छोटा करके आपको दिखाती हूँ।
पूरी डिटेल से एक एक चीज इस तरीके से आपको सिखाई जाएगी कि उसमें आपको करने में कोई भी प्रॉब्लम
अब आप देखिए ट्वेल्व, ट्वेल्व साइज का हो गया, 11 से 12 पे आ गया,
इस तरीके से बनती है।
फोर्टीन पे आ गया, ठीक है, क्लियर हुआ। अब मैं वापस इसे 12 पे ले आती हूँ, 11 पे, सॉरी।
मैं इसे वापस 11 पे ले आती हूँ, लिया हो गया। मैं इसे 14 करना चाहती हूँ तो मैं 14 पे ले आई, 12 पे ले आई, 12 करा मैंने, 12 में इतना साइज हो गया। अब मैं इसे दोबारा करना चाहती हूँ 11 पे, तो मैं फिर से छोटा कर दूँगी इसे, यहाँ पे ले जाके माउस से क्लिक किया, 11 हो गया। अब मैं इसका डिज़ाइन चेंज करना चाहती हूँ। मैंने आपको बताया था यहाँ से हम जो हम डिजिट या अल्फ़ाबेट्स लिखते हैं उनका डिज़ाइन चेंज होता है। देखिए मैंने एहरोनी पे क्लिक अपना एरो रखा तो इसका डिज़ाइन इतना चेंज हुआ। एजेंसी एफ पी पे किया तो कीबोर्ड और माउस प्रिंटर का थोड़ा सा चेंज हुआ। एल्गेरियन पे लेके गई तो मैं देखिए आपको इनका डिज़ाइन लेटर्स का जो पैटर्न है वो चेंज हो गया। एरियल ब्लैक पे थोड़ा और चेंज हो गया। Arial rounded empty board bold पे चेंज हुआ। जैसे आप जो सा भी सिलेक्ट करना चाहें वो कर सकते हैं। मैंने एल्गेरियन किया। स्पेलिंग पे मत जाना, मैंने जो स्पेलिंग्स लिखी है इसमें कीबोर्ड में स्पेलिंग मिस्टेक है उस पर मत जाना। अब मैंने फिर से शिफ्ट एंड पेज डाउन करके तीनों को सिलेक्ट किया और 11 से मैं 10 पे ले आई, 9 पे ले आई, 8 पे ले आई, 8 पे देखो कितना छोटा हो गया। अब मैं दोबारा वापस इसे 11 पे लाना चाहती हूँ, इसका साइज मैंने 11 पे कर दिया। मैं इस पे लेके आना चाहती हूँ 10 पे, नाइन पे ले आना चाहती हूँ, नाइन हो गया। ठीक है, आई होप आपको इतना क्लियर हो गया होगा। अब मैं इसमें आपको कॉपी एंड पेस्ट का भी सिखा देती है। शिफ्ट पेस्ट डाउन, मैं तीनों को कॉपी एंड पेस्ट करना सिखाती हूँ आपको। मैंने कॉपी पे गई, कॉपी किया और मैं इसे यहाँ पे कॉपी करना चाहती हूँ। मैंने माउस से यहाँ पे क्लिक किया और पेस्ट कर दिया, मेरा ये पेस्ट हो गया, एज इट इज़ पेस्ट हो गया। अब अगर मैं इसे कट एंड पेस्ट करना चाहती हूँ तो शिफ्ट से पेस्ट डाउन, तीनों को सिलेक्ट किया, मैंने कट किया एंड पेस्ट कर दिया। सॉरी, मैंने तीनों को सिलेक्ट किया, कट पे गई, क्लिक किया, मैंने यहाँ पे इसे पेस्ट करना है, मैंने यहाँ पे किया एंड पेस्ट किया, ये यहाँ से हटके यहाँ पे आ गया। आपने गौर किया होगा कॉपी जब मैंने किया था कॉपी एंड पेस्ट तब दोनों चीज़ें अवेलेबल थी, जब बट जब मैंने कट एंड पेस्ट किया तो हमारे ओरिजिनल लोकेशन से हटके पेस्ट हमने जहाँ पे ट्रांसफ़र किया वहाँ पे हो गई। मैंने आपको होम इंट्रोडक्शन में ये बात क्लियर करी थी, यहाँ तक आपको क्लियर हुआ है। अब मैंने यहाँ पे वन थाउजेंड लिखा, ठीक है। हम डेसिमल वाले पे आते हैं, इंक्रीज डेसिमल। इंक्रीज डेसिमल में मैंने वन टाइम क्लिक किया, पॉइंट डेसिमल के बाद पॉइंट के बाद वन जीरो आया, टू टाइम्स किया तो टू जीरोज आए, थ्री के बाद थ्री जीरोज आए। अब मैं डिक्रीज करना चाहती हूँ तो ये डिक्रीज होते जा रहे हैं, जितनी बार क्लिक कर रही हूँ उतनी बार डिक्रीज हो रहा है, नॉर्मल वन थाउजेंड फॉर्म में आ गया। आई होप आपको यहाँ तक का क्लियर हो गया होगा, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है।
अब मैं आपको इंसर्ट पे जाना सिखाती हूँ। इंसर्ट के लिए हम करेंगे alt and N, alt and N से हम यहाँ पे आए, ठीक है। अब इसमें मैं एक चीज़ बना देती हूँ, मैं बनाती हूँ आईफोन, सैमसंग,
तो सारा समझा
एम आई। अगर स्पेलिंग मिस्टेक हो आप उसको गौर मत कीजिएगा। One thousand, two thousand, three thousand. मैंने शिफ्ट प्रेस किया, शिफ्ट को प्रेस करके रखा, शिफ्ट बटन को, और मैंने साइड एरो लिया, वन टाइम साइड एरो किया और फिर डाउन एरो टू टाइम्स किया, शिफ्ट को प्रेस करके रखा। अब मैंने रिलीज़ कर दिया। हमारे ये तीनों कॉलम्स, हमारे जो थ्री रोज़ आप कैसे टू रोज़ और थ्री कॉलम सेलेक्ट हो गए, मतलब iPhone, Samsung, M I one thousand, two thousand, three thousand clear हो गया ना। मतलब हमने इन तीनों चारों छः को सिलेक्ट कर लिया। मैंने इसे टेबल करा, टेबल की फॉर्म देने के लिए मैंने ओके करा, माई टेबल और ओके कर दिया। इसमें देखिए ये हमारा टेबल की फॉर्म में आ गया, ठीक है। अब मैं फिर इंसर्ट पे गई,
और फिर एक अकाउंटिंग बेसिक अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट बारह,
मैंने ये सेलेक्ट किया,
एक दो video उसकी GST की बना लेना, GST की पंद्रह सोलह तो हो ही जाएगी, जो GST की तीन, तीन चार टुकड़े करके GST की दिखा देना।
इसे यहाँ से मैंने दोबारा चेंज कर दिया। जितना आप इसे बैक करते जाएंगे ये रिमूव होता जाएगा, जितना भी आपने वर्क किया है सब आपको वापस दिखाता चला जाएगा। यहाँ से सारा गायब हो गया, जितने भी आपने क्लिक किए थे यहाँ से गायब होते चले जाते हैं।
अलग अलग।
नई चीज़ सीखने को मिली, ठीक है। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। यहाँ से मैं वापस इन सब चीज़ों को
की भी कोई बनती है, अभी तो और बन रही है।
वापस ला सकती हूँ। ये देखिए जितनी बार क्लिक करती जा रही हूँ उतना आपका सारा वापस आ गया, ठीक है। I hope यहाँ तक का आपको क्लियर हो गया होगा। इंसर्ट टैब, होम टैब, और हमने आज नई चीज़ सीखी, बैक एरो से वापस जाना और रेडो क्रिएट टेबल से हम वापस जो हमने पहले किया था, आगे जो किया था वो वर्क, फिर हम वापस जाना चाहते हैं अंडू टाइपिंग, टाइपिंग को अंडू करना चाहते हैं तो इसके लिए कुछ हटाना चाहते हैं, हम वापस उसी पे आना चाहते हैं, नहीं हमने सही किया था, हमने गलती से अंडू कर दिया उस वर्क को, तो वापस आ सकते हैं। यहाँ एक और चीज़ मैं आपको सिखा देती हूँ, सेव ऑप्शन। ये हमारा वर्क सेव हो गया आपका। यहाँ पे फिर हम और डिटेल में इस चीज़ को पढ़ेंगे। कंट्रोल प्लस एस से भी आप इसे सेव कर सकते हैं। कंट्रोल दबाएं और एस दबाएं, ये आपका वर्क सेव हो गया। यहाँ पे कैसे सेव करना है वो मैं आपको आगे की क्लासेस में बताऊंगी। बहुत कुछ है सीखने को। I hope आपको होम और इंसर्ट अच्छे से क्लियर हुआ हो और अंडू और रीडो का भी आपको अच्छे से सब क्लियर हो गया हो। नेक्स्ट क्लास में आपको मिलते हैं और तब तक के लिए बाय बाय।
बाकी तो फ्री भी कर दूंगा मैं, ठीक है।